Hello friends, good morning to all. This is my channel Taiyari beginners ki। तो वीडियो शुरू होने से पहले इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी नो वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप वीडियो को वॉच कर सकें। तो जो CTET के previous year question solve paper की जो सीरीज चल रही है उसमें ये चाइल्ड डेवलपमेंट और टीचिंग मेथड का ये वीडियो है, तो इसको ध्यान से देखें और इसको अपनी तैयारी में शामिल कर लें, ये बहुत ही आपके लिए बेनिफिट करेगा। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, वह मापनी जिसमें अंतराल के समस्त गुण के साथ परम शून्य भी हो कहलाती है। तो क्या कहलाती है वो? अनुपात मापनी कहलाती है। वह मापनी जिसमें अंतराल के समस्त गुण के साथ परम शून्य भी हो क्या कहलाती है? अनुपात मापनी कहलाती है। तो इसके जो डिस्क्रिप्शन है उसमें दिया गया था कि मापन के मुख्य रूप से चार स्तर या चार प्रकार होते हैं। तो ये भी एक आपका क्वेश्चन बन सकता है कि मापन के मुख्य रूप से कितने प्रकार होते हैं, तो चार स्तर या चार प्रकार होते हैं। शाब्दिक या नामित मापनी, सेकंड है क्रमिक मापनी, थर्ड है अंतराल मापनी और फोर्थ है अनुपात मापनी। अनुपात मापनी का मापन का वह प्रकार है जिसमें अंतराल मापनी के समस्त गुणों के साथ परम शून्य भी होता है। तो इसी के साथ देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रायड के अनुसार हमारे मूल्यों का आंतरिकीकरण होता है। तो फ्रायड जो है उनका पूरा नाम है सिगमंड फ्रायड। तो ये जो है इनका सही आंसर है पराहम। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, पराहम। तो सिगमंड फ्रायड ने व्यक्तित्व व्यक्ति को व्यक्तित्व को स्पष्ट करने के लिए मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किया। व्यक्तित्व के मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के दो मुख्य संप्रत्यय चेतन, अर्धचेतन व अचेतन तथा इदम अयम व परायम माने जाते हैं। फ्रायड ने व्यक्तित्व संरचना में इदम अहम एवं अत्यहम पराहम इन तीनों तत्वों को विशेष महत्व देते हैं। उनके अनुसार जब ये तीनों तत्व एक दूसरे के साथ समन्वित होकर कार्य करते हैं तो व्यक्ति अपने वातावरण के साथ प्रभावशाली ढंग से समन्वय स्थापित कर लेता है। फ्रायड के अनुसार इदम व्यक्ति को अपनी दमित इच्छाओं की तत्काल पूर्ति के लिए प्रयास करने हेतु उकसाता है, जबकि पराहम सामाजिक मान्यताओं व परंपराओं के अनुरूप कार्य करने की प्रेरणा देता है। तो आपके ये दो क्वेश्चन भी बन गए। अगर आ गया कि इदम से क्या होता है, तो इदम क्या होता है? दमित इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए प्रयास के लिए उकसाता है, और पराहम सामाजिक मान्यताओं एवं परंपराओं के अनुरूप कार्य करने की प्रेरणा देता है एवं अहम ईगो इन दोनों के मध्य अंतरक्रिया करके व्यक्ति को वास्तविक धरातल पर तालमेल बैठाने का प्रयास करता है। पराहम सामाजिक मान्यताओं, संस्कारों एवं आदर्शों से संबंधित होता है। इसे आत्मा के अंतःकरण की पुकार भी कहा जाता है। तो आपके इस क्वेश्चन से कई क्वेश्चन बन गए। तो पराहम को और क्या कहा जाता है? अंतःकरण की पुकार, अंतःकरण, इसे आत्मा के अंतःकरण की पुकार भी कहा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहारवादी ने कहा है, बीच में डैश है तो इस ये कोटेशन है किसने कहा है? व्यवहारवादी ने डैश, व्यवहारवादी डैश ने कहा है, मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उस डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहूँ बना सकता हूँ। तो उनका कहना यह था कि मुझे कोई भी नवजात शिशु दे दो, मैं उसको चाहे डॉक्टर भी बनाऊँ, वकील, चोर या कुछ भी बना सकता हूँ। तो ये जो कोटेशन थी, ये जो किसी का जो ओपिनियन था वो था वॉटसन का। तो उनका मानना था कि अगर उनका कहना यह था कि बच्चे को आप कैसे भी डालेंगे, अगर वो शिशु होता है तो आप जैसे उसको नॉलेज देंगे वो वैसे ही हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट इसकी जो डिस्क्रिप्शन है, वाटसन अमेरिका के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक थे। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि वाटसन जो है वो कहाँ के वैज्ञानिक थे? अमेरिका के। तो वाटसन व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिकों में अग्रणी थे। वाटसन ने मनोविज्ञान के क्षेत्र में व्यवहारवाद को स्थापित किया और मानव विकास में व्यवहारवाद की भूमिका को महत्वपूर्ण माना। इन्होंने अपने व्यवहारवादी दृष्टिकोण को 1913 में कोलंबिया विश्वविद्यालय में प्रस्तुत किया। इनका मुख्य कथन है, मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहूँ बना सकता हूँ। इसी के साथ देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ध्यान आकर्षित होने में डैश की प्रमुख भूमिका होती है। तो ध्यान आकर्षित होने में उद्दीपन की तीव्रता की प्रमुख भूमिका होती है। तो ध्यान आकर्षित होने में किसकी भूमिका होती है? उद्दीपन की तीव्रता की। उद्दीपन की तीव्रता ध्यान आकर्षित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, क्योंकि उद्दीपन की तीव्रता जितनी ज़्यादा होगी, व्यक्ति न चाहते हुए भी उसकी ओर आकर्षित हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। तो ये एक शिक्षक का एग्जाम है, तो आपको एक शिक्षक की तरह ही सोचना होगा कि आप किसी भी स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, पर उसको कोई पढ़ने का इंटरेस्ट नहीं है, तो उसमें आप कैसे इंटरेस्ट जागृत करेंगे। तो इसका सही आंसर बेसिकली सभी को पता होगा, डी ऑप्शन, प्रेरणा। प्रेरणा जो प्रेरणा पाकर बच्चे पढ़ाई में रुचि लेने लगते हैं, जिससे ज्ञानार्जन की गति भी तीव्र हो जाती है। इसी संदर्भ में थॉमसन ने लिखा है, प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की एक कला है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि इतना ये दे दिया कि प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है, ये किसका कथन है? तो ये थॉमसन का कथन है।
ठीक है तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रॉयड के अनुसार। तो इसका फ़र्स्ट ऑप्शन है ग्रहण किए या सीखे हुए तथ्यों को धारण करने या पुनः स्मरण करने की असफलता को विस्मरण कहते हैं। बी ऑप्शन है विस्मरण का अर्थ है कि किसी समय प्रयत्न करने पर भी किसी पूर्व अनुभव का स्मरण करने या पहले की सीखी हुई किसी कार्य को करने की असफलता। सी ऑप्शन है विस्मरण वह प्रवृत्ति है जिसके द्वारा दुखद अनुभवों को स्मृति से अलग कर दिया जाता है। उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है विस्मरण वह प्रवृत्ति है जिसके द्वारा दुखद अनुभवों को स्मृति से अलग कर दिया जाता है। तो सिगमंड फ्रायड ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख तंत्रिका तंत्र विशेषज्ञ थे। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि मनोवैज्ञानिक सिगमंड फ्रायड कहाँ के वैज्ञानिक थे? ऑस्ट्रेलिया के नर्वस सिस्टम के विशेषज्ञ थे, जो स्पेशली इनका ज्ञान था वो तंत्रिका तंत्र पर आधारित था। इन्हें मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा का पिता माना जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया कि मनोविश्लेषणात्मक चिकित्सा का पिता किसे कहा जाता है? सिगमंड फ्रायड को। चिकित्सा का पिता सिगमंड फ्रायड को। सिगमंड फ्रायड कहाँ के थे? ऑस्ट्रेलिया के थे। तो फ्रायड ने मानव व्यक्ति के विकास में मनोविश्लेषणात्मक संकल्पना प्रस्तुत किया तथा उनके अनुसार मानव की स्मृति मानव व्यक्तित्व के विकास में अहम भूमिका निभाती है। उन्होंने कहा कि विस्मरण वह प्रवृत्ति है जिसके द्वारा दुखद अनुभवों को स्मृति से अलग किया जाता है। तो ये तो हमारा क्वेश्चन है ही, तो ये भी है कि विस्मरण वह प्रवृत्ति है जिसके द्वारा दुखद इस अनुभवों को स्मृति से अलग कर दिया जाता है। तो ये कथन सिगमंड फ्रायड का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एस ओ आर किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? तो एस ओ आर इसमें से कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं है। ये जो 2016 में दिया गया था इसका कोई भी आंसर ठीक नहीं था। एस ओ आर की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है वो होती है स्टिमुलस ऑर्गेनिज्म रेस्पॉन्स। तो इसका सही आंसर था अमेरिका के वैज्ञानिक वुडवर्थ। तो जो एस ओ आर है वो वुडवर्थ के द्वारा प्रस्तावित किया गया था, वुडवर्थ। तो इसको आप नोट कर लीजिए, अगर इस बार आता है तो इसको आप सही टिक कीजिए। एस ओ आर किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? अमेरिका के वैज्ञानिक वुडवर्थ के द्वारा। एस ओ आर की फुल फॉर्म क्या होती है? Stimulus, S T I M U L U S, stimulus organism organism रेस्पॉन्स रेस्पॉन्स। तो इसको भी आपको नोट कर लेना है, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ध्यान को केंद्रित करने की आंतरिक दशा है। तो ध्यान को केंद्रित करने की आंतरिक दशा रुचि होती है। अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप उसमें अपना ध्यान जरूर लगाएँगे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पारिस्थितिक, एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान दूसरी परिस्थिति में उपयोग कहलाता है। तो एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान दूसरी परिस्थिति में सीखने में स्थानांतरण कहलाता है। एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का दूसरी परिस्थिति में उस ज्ञान के उपयोग को सीखने में स्थानांतरण कहलाता है। अतः जब एक विषय का ज्ञान अथवा एक परिस्थिति में सीखी बातें दूसरे विषय को सीखने में अथवा अन्य परिस्थिति में सीखी जा रही बातों के अध्ययन में सहायक अथवा घातक होता है तो उसे सीखने का स्थानांतरण या अंतरण कहा जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन कहलाता है। अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन सीखना कहलाता है कि आपको कोई भी चीज़ का एक्सपीरियंस हो जाता है तो आप उससे सीख जाते हैं, ठीक है। तो अनुभव द्वारा व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उसे सीखना कहते हैं। उदाहरण स्वरूप, यदि बालक के सामने लाल मिर्च रखी है तो वह जिज्ञासा के कारण मुँह में दबाता है और उसे काटते ही उसको तीखा का ज्ञान होता है और रोने लगता है, इसलिए वह मिर्च को फेंक देता है। फिर उसके पास कभी नहीं जाता क्योंकि उसने अनुभव से सीख लिया कि लाल मिर्च कड़वी होती है। इस प्रकार सीखना पूर्व अनुभव द्वारा व्यवहार में प्रगतिशील परिवर्तन है। मनोवैज्ञानिक सिम्पसन के अनुसार व्यवहार में कोई भी परिवर्तन जो कि अनुभवों का परिणाम है और जिसके फलस्वरूप व्यक्ति आने वाली परिस्थितियों का भिन्न प्रकार से सामना करता है, सीखना या अधिगम कहलाता है। तो ये भी आपका एक क्वेश्चन बन गया कि व्यवहार में कोई भी परिवर्तन अनुभवों का परिणाम है जिसके फलस्वरूप व्यक्ति आने वाली परिस्थितियों का भिन्न प्रकार से सामना करता है, सीखना या अधिगम कहलाता है। किसने कहा है? मनोवैज्ञानिक सिम्पसन ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांख्यिकी में वह रेखा चित्र जिसमें आवृत्तियों का स्तंभ द्वारा प्रदर्शन किया जाता है क्या कहलाता है? तो स्तंभाकृति कहलाता है, स्तंभाकृति। तो इस सांख्यिकी का में वह रेखा चित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है उसे स्तंभाकृति कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है? तो ये क्वेश्चन बेसिकली सभी को पता होगा, फिर भी आप इसको याद कर लीजिए कि विकास की अवस्था में सबसे अधिक जो हमारा विकास होता है वो किशोरावस्था में होता है, जो हमारे टीन एज होती है उसमें होता है। शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है, तो शिशु का जो अधिकांश व्यवहार होता है वो मूल प्रवृत्ति पर आधारित होता है। शैशवावस्था बालक का निर्माण काल कहलाता है। ये भी एक क्वेश्चन बन गया कि बा, बालक का निर्माण काल क्या कहलाता है, तो शैशवावस्था। इसे सीखने का अनोखा काल भी कहते हैं। तो ये भी एक आपका क्वेश्चन बन गया कि सीखने का अनोखा काल किसे कहते हैं, शैशवावस्था को। इस अवस्था में शिशु व्यवहार मूल प्रवृत्तियों पर, इस अवस्था में शिशु का जो व्यवहार होता है वो मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है, जैसे रोना, हंसना, स्वप्रेम की भावना आदि। यह अवस्था बालक के संपूर्ण भावी जीवन को प्रभावित करती है, इसलिए मनोवैज्ञानिक ने शैशवावस्था को मानव जीवन का आधार माना है। तो ये इसका जो आंसर था, शिशु का अधिकांश व्यवहार का किस पर आधारित होता है, मूल प्रवृत्ति पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्दृष्टि सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने प्रयोग किया था। तो अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने वन मा कोहलर ने वन मानुषों का पर प्रयोग किया था। ठीक है, सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत देने का श्रेय जर्मन के मनोवैज्ञानिक वोल्फगैंग कोहलर को है। तो ये भी आपको याद रखना है कि जो वोल्फगैंग कोहलर हैं वो कहाँ के वैज्ञानिक हैं, जर्मन के, जिन्होंने अपनी पुस्तक मेंटेलिटी ऑफ ओफ्स, तो ये भी आपको याद रखना है कि मेंटेलिटी ऑफ ओफ्स किसकी पुस्तक है, वोल्फगैंग कोहलर की। इन्होंने 1925 में इसको प्रस्तुत किया था। कोहलर ने सूझ का सिद्धांत बनमानस या सुल्तान नामक चिंपांजी पर किया था। कोहलर के अनुसार कल्पना जितनी अधिक होगी सूझ की क्षमता भी उतनी अधिक हो, होगी। ठीक है, तो ये भी आपके लिए आ सकता है कि कल्पना जितनी अधिक सूझ की क्षमता का विकास भी उतना अधिक होगा, तो कोहलर के अनुसार है ये, कोहलर ने इन कोहलर का ये कथन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह आवश्यक नहीं कि उच्च बुद्धि वाले बच्चे डैश में उच्च होंगे, तो सृजनशीलता में। ठीक है, ये तो आवश्यक नहीं है कि जैसे उच्च जो मोस्ट इंटेलिजेंट है वो बच्चे क्रिएटिव भी होंगे। ठीक है, तो किसी भी समस्या का संपूर्ण हल प्राप्त करने की योग्यता को बुद्धि कहा जाता है, जबकि नवीन उत्पाद एवं नवीन खोज करने की क्षमता को सृजनशीलता कहलाता कहा जाता है। अतः बुद्धि लब्धि के आधार पर सृजनशीलता का मापन नहीं किया जा सकता तथा यह भी नहीं निश्चित हो सकता कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बालक सृजनशीलता में भी उच्च होंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम में प्रभाव का नियम किसने दिया? तो ये सभी को क्वेश्चन पता है कि अधिगम ने प्रभाव का नियम थॉर्न थॉर्नडाइक ने दिया था। थॉर्नडाइक ने अधिगम या सीखने के मुख्य तीन नियम दिए, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि थॉर्नडाइक ने सीखने के कितने नियम दिए? तीन, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम। प्रभाव के नियम के अनुसार हम उस कार्य को सीखना चाहते हैं जिसका परिणाम हमारे लिए हितकर होता है। प्रभाव संतोषजनक होने पर व्यक्ति उस अनुक्रिया को सीख लेता है तथा असंतोष उत्पन्न होने पर उस कार्य को नहीं करना चाहता है। प्रभाव के नियम को अध्यापक द्वारा कक्षा कक्ष में लागू करने के लिए मुख्यतः दो कार्य करने अति आवश्यक होते हैं। शिक्षकों को अध्यापन कार्य करते समय बालकों का उत्साह बढ़ाना चाहिए। शिक्षक को चाहिए कि पाठ्यक्रम को व्यवस्थित करके छात्रों के सामने प्रस्तुत करें ताकि छात्रों में अधिगम के प्रति अभिरुचि बढ़े। ठीक है तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विधि का उपयोग स्मृति के मापन के लिए नहीं किया जाता है? तो जो तार्किक विधि है वो स्मृति के मापन के लिए नहीं किया जाता है। बाकी जो ये विधि दी हुई है, प्रत्याहन विधि, पहचान विधि, पुनः सीखना विधि, स्मृति के मापन में प्रयोग की जाती हैं। स्मृति वह योग्यता है जो पूर्व अनुभवों या अधिगम से सीखी गई बातों को संचित करने तथा कालांतर में उसका चेतन जगत में प्रयोग करने में संबंधित, प्रयोग करने से संबंधित है। प्रत्याहन विधि, पहचान विधि तथा पुनः सीखना विधि स्मृति से संबंधित है तथा तार्किक विधि बौद्धिक क्षमता से संबंधित है। तो आपको ये भी याद रख लेना है कि तार्किक विधि किससे संबंधित है, बौद्धिक क्षमता से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण टी ए टी का विकास किसके द्वारा किया गया? तो टी ए टी का विकास मरे के द्वारा किया गया, जो मनोवैज्ञानिक मरे हैं। तो प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण व्यक्तित्व मापन का एक परीक्षण है। इस परीक्षण का विकास 1935 में हार्वर्ड विश्वविद्यालय के शिक्षक शिक्षक या टीचर ऐसे मुर्रे द्वारा किया गया। टी ए टी परीक्षण में इकतीस कार्डों का प्रयोग किया गया, जिसमें एक कार्ड सादा रहता है तथा परीक्षण के समय एक व्यक्ति पर अधिकतम बीस कार्डों का प्रयोग किया जाता है। प्रत्येक कार्ड पर अलग-अलग विषयों पर अलग-अलग चित्र बने होते हैं तथा प्रत्येक कार्ड पर बने चित्रों के आधार पर पाँच मिनट की कहानी बनानी पड़ती है। तो इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है। तो मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में बाल केंद्रित शिक्षा पर सबसे बड़ा योगदान है। मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान बाल केंद्रित शिक्षा के विकास में है। मनोविज्ञान के द्वारा ही शिक्षा के क्षेत्र में एक क्रांतिकारी परिवर्तन आया, जिसके परिणाम स्वरूप जिसके परिणाम स्वरूप बालक के व्यवहार को नियंत्रित करके सकारात्मक दिशा प्रदान की जाती है तथा शिक्षण पाठ्यक्रम तथा शिक्षण कौशल छात्र के अनुकूल ही तैयार किए जाते हैं ताकि छात्र सहजता पूर्वक अधिगम कर सकें। निम्नलिखित में से नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि और विकास के संबंध सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? तो आपका सही आंसर है वर्गीकरण का सिद्धांत। तो वृद्धि एवं विकास सतत चलने वाली एक ऐसी प्रक्रिया है जो बालक को असहाय शिशु से आत्मनिर्भर प्रौढ़ बनाती है। विकास के सिद्धांत निम्नवत हैं, जिससे विकास की प्रक्रिया नियंत्रित होती है। सॉरी, तो इसके जो फर्स्ट पॉइंट है निरंतरता का सिद्धांत, सेकंड पॉइंट है समन्वय का सिद्धांत, थर्ड पॉइंट है वैयक्तिकता का सिद्धांत, फोर्थ पॉइंट है वंशानुक्रम व वातावरण के अंतःक्रिया का सिद्धांत, फोर्थ ऑप्शन है आपका विकास क्रम का सिद्धांत और वर्गीकरण का सिद्धांत विकास का सिद्धांत नहीं होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के लिए नियम आधारित है। तो तत्परता का नियम कक्षा शिक्षण में पाठ पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने में सीखने के नियम पर आधारित है। तो तत्परता में कार्य करने की शक्ति निहित रहती है तथा साथ में तत्परता से सक्रियता भी बढ़ जाती है। तत्परता के नियम को तैयारी का नियम भी कहते हैं। इस नियम के तहत निम्न कार्य करने चाहिए। बालकों को, शिक्षकों को बालकों की अभिरुचि एवं अभिक्षमता का मापन कर लेना चाहिए। मतलब बालकों का इंटरेस्ट और उनकी जो क्षमताएँ हैं, जो उनकी मतलब कार्य करने की जो क्षमता उसको भी जाँच लेना चाहिए, जिससे उनकी तत्परता का ज्ञान हो और ज्ञात से अज्ञात की ओर। बालकों को तत्परता के अनुरूप शैक्षणिक व्यवस्था होनी चाहिए। पूर्व पाठ से कुछ तीन प्रश्न पूछकर नवीन पाठ आरंभ करनी चाहिए। जैसे कोई चैप्टर खत्म हो गया तो उसके बाद तीन प्रश्न पूछे, उसके बाद नया पाठ आरंभ करें। भाटिया के अनुसार तत्परता या किसी कार्य के लिए तैयार होना युद्ध को आधा विजय कर लेना है। तो ये भी आपके लिए क्वेश्चन बन गया कि तत्परता या किसी कार्य के लिए तैयार होना युद्ध को आधा विजय प्राप्त कर लेना किसका कथन है? भाटिया का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान है। तो संपत्र संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान क्या है? प्रत्यक्षीकरण। तो इसका सही आंसर है प्रत्यक्षीकरण। तो संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान है प्रत्यक्षीकरण। संप्रत्यय का मतलब होता है संकल्पना। निर्माण के तीन नियम, तीन निर्माण के सोपान निम्न है: प्रत्यक्षीकरण, विभेदीकरण, पृथक्करण, सामान्यीकरण। अतः संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान प्रत्यक्षीकरण होगा। प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्यय द्वारा दिया गया। तो प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्यय बेंडूरा द्वारा दिया गया था। प्रेक्षा प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्यय अल्बर्ट बेंडूरा के द्वारा दिया गया। प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्यय का निर्माण दूसरों के व्यवहारों का प्रेक्षण करने से होता है। इसे पहले अनुकरण कहा जाता था। बंडूरा ने कई प्रायोगिक अध्ययनों में प्रेक्षणात्मक अधिगम की विस्तृत विस्तृत खोजबीन की। इस प्रकार से अधिगम में व्यक्ति सामाजिक व्यवहारों को सीखता है, इसलिए इसे कभी-कभी सामाजिक अधिगम भी कहा जाता है। हमारे सामने ऐसी अनेक सामाजिक स्थितियाँ आती हैं जिनमें यह ज्ञात नहीं रहता कि हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए। ऐसी परिस्थितियों में हम एक दूसरे व्यक्तियों के व्यवहार का प्रेक्षण करते हैं और इनकी तरह व्यवहार करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदाहरण, निरीक्षण, विश्लेषण, वर्गीकरण, नियमीकरण निम्नलिखित में से किस विधि के सोपान हैं? तो आगमन विधि के सोपान हैं। उदाहरण, निरीक्षण, विश्लेषण, वर्गीकरण, नियमीकरण तथा प्रथम नियमीकरण का सोपान आगमन विधि के अंतर्गत आता है। शिक्षण की आगमन विधि शिक्षक अनेक विशिष्ट उदाहरणों के आधार पर सामान्यीकरण करने का प्रयास करता है। तो ये थे आपके आज के टीचिंग मेथड और बालक से जो सॉरी माइंड मतलब स्लिप हो जाता है जो भी बोलना चाह रही हूँ। बाल विकास या चाइल्ड डेवलपमेंट एवं शिक्षण विधि से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, तो इनको ज़रूर तैयार कीजिएगा और जो भी आपकी कमेंट हो उसके कमेंट बॉक्स में मेंशन ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.